नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का और अगर आप भी रविंदर जडेजा को अच्छा गेंदवाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों बंगलादेशियों की निकाल फैकी जडेजा ने अकड विकिट पे विकिट चटका कर किया रोने पर मजबूर आखिर कैसे पलट कर रख दिया जडेजा ने मुकाबला कौन से वो तोड डाले वंडे इतिहास के रिकॉर्ड जो सालों से नहीं तूट पाए वो सब आप सभी को क्या लगता है कि रविंदर जडेजा और कुल्दीप यादव में से कौन अच्छा गेंदवाज है अपनी कीमती राए हमी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चली अब आपका ज़दा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तो जैसा कि आप सभी तो जानते हैं कि बांगलादेश और भारतिय टीम के बीच में वर्ड़कप के मुकाबले की शुरूरात आखिरकार पूने के महरश्ट क्रिकेट असोसियेसन इस्टेडियम पर हो चुकी है तो वहीं दोस्तो इस मैच में बांगलादेश टीम के पाकिबल हसन नहीं है उनकी जगापर नजमल हुसेन शांटू ने कप्तानी को संभाला आए और आज टोस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला भी हुनी ने चुना जा इस दोरान तजीद हसन और लिटन दास जब पारी की शुरूत करनी के लिए तो दोनों बल्लेबा जिनोंने पंदरवे ओवर की चौती गेंद पर लबी डबलू बोल्ड आउट करके तंजीद हसन को चलता किया और दोस्तों ये बड़ा विकिट मिल जाने के बाद भारतिय टीम के इरादे फिर पूरे मैदान पर बुलंद नजर आ रहे थे इस दोरान नेजमल हुसेन इस मैदान पर बढ़ता चला जा रहा था लेकिन दोस्तों भारत के गप्तान रोहित शर्मा के लिए एक चिंता का विशह ये था कि हार्दिक पांडिया को चोट लग गई यहाँ पर उनका पैर मुड़ जाने के कारण भार उनको जाना पड़ा जा उनका पहला ही ओवर पूरा नहीं हो पाया और तीन गेंदे उस ओवर की विराट कूली ने फेकी थी जा उनकी गेंदवाजी से भी मैच में कुछ तो असर पड़ता हुआ न जा राया अब दोस्तों भारतिय गेंदवाजों की बारीती बांगलादेशी खिलाडियों को जल्द से जल्द पविलियन की रहा दिखाने की और यहाँ पर भारतिय गेंदवाजों ने यही किया दरसल हुआ यही कि रविंदर जडेजा ने फिर लिटन दास को 66 रन पर चलता किया तो दोस्तों आपको हम बताते हुए चलें कि जड़ेजा ने आज जैसे ही भारत के लिए दो विकेट हासिल किये थे तब ही उन्होंने वंडे क्रिकेट में 211 विकेट लेने के आखड़े को भी पार कर लिया और दोस्तों वो भारत के ऐसे और राउंडर खिलाडी बन गए हैं जि पुराना रिकॉर्ड तोड़ा तो वहीं बात करें अगर अगले रिकॉर्ड के बारे में तो दोस्तों रविंदर जड़ेजा ने जो अगला बड़ा किर्तीमान अपने नाम किया है वो ये है कि भारत की तरब से अगर आप लिस्ट में देखोगे तो दोसों या फिर दोसों से ज़्यादा विकिट लेने वाले गेंदवाजों की सूची में अब रविंदर जडेजा साथवे नम्मर पर आ चुके हैं जा उन्होंने इर्फान पठान वेंकटेस प्रसाद कपिल देव अरबजन सिंग जैसे खिलाडियों को पीछे करते हुए ये किर्तिमान अपने नाम किया है तो दोस्तों रविंदर जडेजा ने अपनी शांदार गेंदवाजी से और भैतरीन एकोनोमी से गेंदवाजी करवा के हर किसी को हैरान कर दिया है और जडेजा का बोलवाला इस पूरे ही वर्ड कप में देखने के लिए मिला और अब आप से भी क्या मानते हैं रविंदर जडेजा की ऐसी शांदार गेंदवाजी देख लेने के बाद और आप जडेजा को उनकी गेंदवाजी के लिए 10 में से कितने नमर दोगे अपनी कीमती राय हमें नीचे करके जरूर बताईएगा